हेलो एवरीवान वेल्कम बेक चानल विज्डम अकेडमी आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि प्रिंसिपल और जूनियर असिस्टेंट की जो पोस्ट थी जिनकी फाइनल आंसर किया गई थी उनकी कट ओफ गई है तो इतना एक्सपेक्ट नहीं था कट ओफ थोड़ की कट ओफ कितनी रह सकती है जर्नल की कितनी कितनी कैसी रहेगी और उसके बाद से यूट्यूब पर बवाल मज गया है कि क्वेस्ट की कट ओफ बहुत जादा हाई जाने वाली है बहुत जादा हाई जाएगी इसका रीजन क्या लगा रहे है कि क्वेस्ट म्यूजिक का आप कह सकता यह सब अनुमाल नगा रहें कि इतनी जाएगी ऐसे जाएगी वैसे जाएगी लेकिन जिसे कहते हैं बिल्कुल सटीक वह तो स्रिफ के वीएसी बता पाएगा ना कितनी उसकी कट आफ जो है वो जा सकती है बट कल से जो एक नहीं चीज़ स्टार्ट हो रहे हैं यूट् कर देखो मैं आपको इतना बता दू के वीएस प्यार्ट की कट आफ बिल्कुल भी इतनी नहीं जा रही है जिसने भी मुझे कमेंट कर रहा है और मुझे बोला है कि 135-140 कट आफ जाएगी कि कह रहे हैं क्या यह सथ है तो देखो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है देख 400 ही तो है 400 वेकेंसी की अगर कट आफ जारी है 137 या 135 तो उसमें प्रॉब्लम क्या है हां आई नो कि अब तक जितने भी केविस के एक्जाम हो है उसकी रिगार्डिंग है कट आफ है बट एक्जाम भी तो चार साल बात हुए ना कॉम्पेटिशन भी तो डबल हो गया है और वेकेंसी भी तो कम है वही अगर आप अधर हैंड देखोगे तो केविस प्यार्टी की वेकेंसी हजारों में हैं 5000-6000 मींस इतनी वेकेंसी है तो अगर उनी की वेकेंसी में अगर इतनी वेकेंसी में 137 कट ओफ चली गई फिर तो बहुत चुनिंदा बच्चे ही तो कैसे जा सकती है चीस पहले चीस तो यह होगा दूसरी चीज जो के वी इसको बच्चे सिलेक करने है इंटर्व्यू के लिए वह करिब 9 जुना या 3 जुना बच्चे बुलाएगा तो 6 तो आप जेस तरीके का KVS का पेपर था इसी शिफ्ट में कर्फ किसी शिफ्ट में इजी इस तरीके से आपको लगता है कि अठारा हजार बच्चे ऐसे होंगे जिनके 135 मार्स बन रहे होंगे मेरको कोई डेटा वगएरा कुछ भी निन पता फिर भी मैं सोच के चल रहे हूं कि ऐसे बच्चे नहीं होंगे क्योंकि KVS PRT मूजिक का जो पेपर था और KVS PRT का जो पेपर था दोनों के लेवल में जमीन आसमान का फर्क है आप अगर उठाके भी देखोगे उसमें ठीक म्यूजिक से चीज़े पूछी गई थी और हमारे एक्जाम में किसी में बहुत इजी आ रहे हैं कहीं में साइंस पूछ रहे हैं कहीं भी कुछ पूछ रहे हैं बहुत अलग था तो पहली बात तो KVS PRT को KV करना बंद कर दो दोनों ही अलग है ठीक है और दूसरी चीज़ केविस PRT में हैं आपके पास वेकिंसी हैं जादा और हां एक थर्ड फैक्टर जो बहुत बहुत बढ़िया काम करेगा वह है नॉमनाइजेशन तो नॉमनाइजेशन में आप यह मत सोचो कि हाँ आप तो नॉ छेपट बढ़ियो तो उस ब्चो के मार्क्त बढ़नेरें पास तो ऐस बРजीच सो किए मत अरूमनाट फ्लेंटेशन में ढ़र मार्नाट हैं वह हैं जब़छतों को बढ़िया आपको कि अगर दिस बच्चा के मार्कr जो पास भी होगी करेगा तो दुसरे बच्चों मांग घराथ भी तो रहे हैं तो कहीं ना कहीं तो सब्सक्राइब लेक्षार इसा फोरी के पुरी बच्चा वहाई होता आगर गता कि अग्षा बहुत है योग एक मार्च काम है तो आपकी कट-off और वह विटमीन जाएगी इन-विटमीन selection दोनों में से होगा चाहें जादा वाले बच्चे हो चाहें कम वाले बच्चे हो selection दोनों में से होगा ठीक है तो अभी भी जो आपकी cut off है जादा से जादा भी रहेगी तो अगर जादा जाती है normalization के बाद जब बच्चों के match बढ़ जाएंगे कम हो जाएंगे उसके बाद भी जो आपकी cut off है ना वो 125 से 130 के बीच में ही रहने वाली है ठीके इससे ज़्यादा आपकी cut off नहीं जाएगी 125 से 130 बस और हो सकता है कि अभी कम हो जाए क्योंकि नॉमनाइजेशन में ज़्यादा से ज़्यादा chances जेह रहेंगे तो आप भी तो 127-130 वाली केटिगरी में आ जाओगे ना और 130 बातर cut off जाती भी है तो आप तो अलड़ी in कर चुके हो cut off marks बढ़ने के बाद क्योंकि जो आंसर की आई थी देखो बहुत सारे फैक्टर है केटि में तो नॉमनाइजेशन हो गया अलग अलग शिफ्ट का हो गया और हमारे पर इतनी जादा विकेंसी है तो इतनी जादा हाई cut off तो नहीं जा सकती फिर फूर्थ चीज है कि जो हमारी केवेस की आंसर की आई है उसमें कितने सारे कोशन गलत थे कितने सारे आंसर गलत थे काफी सारे बच्चों ने अब्जेक्शन भी उठाया होगा तो आप वह भी तो ठीक हो करके आएंगे तो आपको दो प्लस प सकते हैं अगर कट-off हाई भी चली जाती है तो भी आपके मार्स बढ़ेंगे आप अपने मार्स देख करके दिमोटिवेट मत हो कि इतने मार्स इतने मार्स से क्या करें I know mentally परिशान हो और जो जैसे कमेंट आ रहे हैं समझ में आ रहे हैं बट उसको अपने माइंड पर मताव परिमां में से कसे बट जाँ हैं म chip करें घरे करें रहे हैं मैं आ भी तो एक तो फिर करी नहीं पाऊंस और जब तक रिज़कि जाएगा शार्य दिन ला ciudadion reflectionी जादा चीजे मत सोचो जो भी होगा फिर वो सबके साथ में सबके साथ आई जाएगा बाकि और भी कोई आपकी क्वेरी आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो